हेलो दोस्तों, स्वागत आप सब का अपने यूट्यूब चैनल में तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले ITC के सेर के बारे में सारी बात जानेंगे, सारे पैरिमिटर पे बात करेंगे और आने वाले सपोर्ट और रसिस्टेंस भी जानेंगे तो वीडियो बहुत important होने वाली है तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा और अगर आप इस चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe कर दिजिए stocks related वीडियो लाते रहते हैं अगर आपने वी तक डिमेट अकॉंट नहीं खुला है तो लिंक description में दिया हुआ एंजल ब्लोकिंग और जिरोदा का आप वहां से डिमेट अकॉंट खुला सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो तो सबसे पहले बात करेंगे श्टो का delivery quantity से तो जैसा कि आप देख पारें श्टो का delivery quantity 46.42% देखने को मिलड़ा है नेक्स्ट बात करेंगे श्टो का PE ratio के बारे में तो जैसा कि आप देख पारें श्टो का PE ratio 13.29 है और sector PE 41.85 देखने को मिलड़ा है dividend yield की बात करें तो जैसा कि आप देख पारें 6.13% देखने को मिल रहा जो की काफी अच्छा है 2-3% का dividend yield अच्छा माना जाता है और ये stock 6% से उपर का dividend yield प्रवाइट करती है तो ये कहीं न कहीं अच्छी बात है तो ये सब चीज को आपको ध्यान में रखना है intrinsic value की बात करें तो जैसा कि आप देख पार है correct price is less than the intrinsic value अभी जो price चल रहा है वो कम है intrinsic value से return versus FD rate की बात करें तो stock has been generating better return on equity than bank FD stock bank FD से अच्छा पैसा बना के देती है dividend return की बात करें तो stock offers good dividend return stock अच्छा dividend return offer करती है entry point देखे तो good time to consider as stock is not in overbought zone अभी सही time stock में invest करने के लिए अभी stock overbought zone में नहीं है तो ये सब चीज को आपको बिल्कुल भी नहीं बुलना है चलिए एक बार stock का financial level पे नज़र डालते हैं तो जैसा कि आप देख पार है revenue में एक अच्छा increment देखने को मिलदा है और profit में भी अच्छा खासा increment देखने को मिलदा है साल दर साल बढ़ोतरी देखने को मिलदा तो ये सब चीज को आपको ध्यान में रखना है share holding pattern के बात करें तो जैसा कि आप देख पार है कोई भी stack place में नहीं रखा हुआ और promoter के पास भी कोई भी stack नहीं है और mutual fund के पास 9.45% का stake देखने को मिलदा और DIS के पास 42.09% का stake है और FIS के पास 14.60% का stake देखने को मिलदा और other parties के पास 43.31% का stake है तो ये सब चीज को आपको ध्यान में रखना है चलिए एक बार देख लेते हैं expert का क्या मानना इस stock के बारे में तो जैसा कि आप देख पारे हैं 80% expert का ये मानना है कि इस stock के invest करना सही है short term के लिए भी long term के लिए भी चलिए एक बार technical level पर नजर डालते हैं तो जैसा कि आप देख पारे हैं RSI अभी bully signal दे रहा और money flow index अभी neutral बता रहा और MACD अभी bully signal दे रहा है चलिए बार stock का support और resistance देख लेते हैं तो जैसा कि आप देख पारे stock का pivot point 165.43 और stock का first resistance 167.07 और second resistance 168.43 और third resistance 170.07 और stock का first support 164.07 और second support 162.43 और third support 161.07 तो यह सब चीज़का आपको ध्यान में रखना है अगर आप इस stock में invest किये हुए हैं या करने वाले हैं तो यह support और resistance आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है तो आज के वीडियों बस यहीं तक अगर आपको वीडियों अच्छा लगा तो लाइक कर दीजी और अगर आपने भी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियें तो जल्दी से कर लिजी इस stock से related वीडियों लाते रहते हैं